नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। हमारे पिछले वीडियो में आपने भारतीय मानसून के बारे में जाना था और आज के हमारे इस वीडियो में हम जानेंगे आसमान में चमकने वाली बिजली, बादलों का गरजना, बारिश आदि के बारे में। साथ ही हम जानेंगे बारिश और बादलों से जुड़ी हुई और भी रोचक बातों के बारे में। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए और आप इससे कुछ नया सीखें तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। मैं हूं kamal nishad और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Dear Master. आइए स्क्रीन पर देखते हैं बादल कैसे बनते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो वाष्प निकलती है। पेड़ पौधों के पत्तों से भी लगातार पानी वाष्प बनकर उड़ता रहता है। खेतों से भी पानी उड़ता है, नदियों से और सबसे ज्यादा समुद्र से। ये सारा पानी छोटे-छोटे कणों के रूप में हवा में इकट्ठा होता रहता है। ध्यान रहे कि पानी के कण हर समय हवा में उपस्थित होते हैं। इस समय जो हवा हमारे आसपास है उसमें भी पानी के कण मौजूद हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि बादलों में पानी के कण ज्यादा मात्रा में होते हैं और हमारे आसपास की हवा में कम मात्रा में। हमारे आसपास ये कण बहुत छोटे-छोटे और बहुत दूर-दूर फैले होते हैं। जब ये जल वाष्प बहुत ज़्यादा मात्रा में इकट्ठी होती है तो हमें बादलों के रूप में दिखाई देती है। बारिश कैसे होती है? बादलों में बहुत सारा पानी जल वाष्प के रूप में उपस्थित होता है। जैसे ही कोई बड़ी रुकावट या पहाड़ इन बादलों के रास्ते में आकर इन्हें रोकता है तो इन बादलों पर दबाव पड़ता है और इन्हें अधिक ऊंचाई पर जाना पड़ता है। ऊंचे स्थान पर अधिक ठंड होती है, अतः जैसे ही इन बादलों को ठंडक मिलती है तो इन बादलों में उपस्थित जल वाष्प दोबारा पानी बन जाती हैं। इस क्रिया को संक्षेपण या Condensation कहते हैं और बहुत सी जल वाष्प एक दूसरे के साथ मिलकर बड़ी-बड़ी बूंदें बन जाती हैं। साथ ही अधिक ऊंचाई पर ठंड अधिक होने के कारण ये पानी बर्फ बन जाता है और भारी होने के कारण नीचे गिरने लगता है, क्योंकि छोटे-छोटे जल वाष्प के कणों को तो बादल अपने पास थाम कर रख लेते हैं, लेकिन जैसे ही ये कण आपस में मिलकर बड़ी-बड़ी बूंदें और बर्फ के क्रिस्टल बनते हैं तो इनके बढ़े हुए वजन के कारण बादल इन्हें रोककर नहीं रख पाते और ये नीचे गिरने लगते हैं, जिसे हम बारिश कहते हैं। ऊंचाई से गिरते हुए तापमान में आए बदलाव के कारण ये बर्फ रास्ते में ही पिघल जाती है और बूंदों के रूप में बरसती है। जब कभी बर्फ के क्रिस्टल ज़्यादा बड़े होते हैं तो नीचे गिरते हुए भी वो पूरी तरह पिघल नहीं पाते और ओलों के रूप में या बर्फ के रूप में बरसते हैं। बादल कैसे गरजते हैं और आकाशीय बिजली कैसे चमकती है?
बादलों का गरजना और आसमान में बिजली का चमकना, ये दो ऐसे टॉपिक हैं जिस पर वैज्ञानिकों की अलग-अलग राय है। सबसे पहले BENJAMIN FRANKLIN ने बिजली चमकने के कारणों को समझने का प्रयास किया था। इस विषय पर दो अलग-अलग सिद्धांत हैं। पहला, पानी के कणों के टकराने के कारण। दूसरा, कॉस्मिक किरणों के कारण। सबसे पहले हम पहली थ्योरी को समझते हैं। बादलों में भारी मात्रा में जल कण, वायु कण और बर्फ के छोटे और बड़े कण होते हैं। इन कणों में आपसी रगड़ के कारण पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज उत्पन्न हो जाता है। छोटे कणों में पॉजिटिव चार्ज और बड़े कणों में नेगेटिव चार्ज होते हैं। बादलों में ऊपरी हिस्सा ठंडा और निचला हिस्सा थोड़ा गर्म होता है। पानी और बर्फ के छोटे कण गर्म हवा के कन्वेक्शन करंट के कारण ऊपर उठते रहते हैं और ऊपर से ठंडे होकर बड़े कणों का रूप लेकर गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे बैठने लगते हैं। इस तरह इन ऊपर और नीचे आने जाने वाले बादलों में आपसी रगड़ होने के कारण एक इलेक्ट्रिक फील्ड तैयार होती है। फिर इस ऊपरी हिस्से के पॉजिटिव कण और निचले नेगेटिव कण एक दूसरे से आवेशित होते हैं और बहुत अधिक घर्षण होता है। इससे Electrostatic discharge होता है। Electrostatic discharge का मतलब है जब दो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड वस्तुओं को एक दूसरे के पास लाते हैं तो एक इलेक्ट्रिकल शॉर्ट या इलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन होता है। जैसे बिजली के दो अलग-अलग माइनस और प्लस तारों को आपस में छूने से तेज रोशनी निकलती है और जोरदार आवाज आती है। इसे ही Electrostatic discharge कहते हैं। ऐसा ही Electrostatic discharge बादलों में होता है। इस प्रक्रिया में एक तेज रोशनी निकलती है, साथ ही इससे बहुत अधिक गर्मी पैदा होती है और इसी आवेश और चुंबकीय प्रभाव के कारण बहुत सारे पानी के कण और हवा के कण एक दूसरे से टकराते हैं। इससे तेज ध्वनि निकलती है, जिसे हम बादलों का गरजना कहते हैं। जब आकाशीय बिजली चमकती है तब लगभग 2 लाख एम्पियर तक करंट पैदा होता है। यदि हमारे घर में आ रही बिजली को इस आकाशीय बिजली से कंपेयर करें तो आप जानेंगे कि आकाशीय बिजली कितनी अधिक शक्तिशाली होती है। बिजली का चमकना तीन तरह का होता है। पहला, इंट्रा cloud lightning. इसमें एक ही बादल के पॉजिटिव और नेगेटिव कणों के बीच Electrostatic discharge होता है। दूसरा, cloud टू cloud lightning. इसमें एक बादल के पॉजिटिव और दूसरे बादल के नेगेटिव कणों के बीच Electrostatic discharge होता है। तीसरा, cloud टू ग्राउंड lightning. इसमें बादल के नेगेटिव कण और जमीन के पॉजिटिव कणों के बीच Electrostatic discharge होता है। इसे ही बिजली का गिरना कहते हैं। बिजली चमकने की कॉस्मिक रे वाली थ्योरी।
सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Cosmic Rays क्या हैं। Cosmic Rays अत्यधिक ऊर्जा वाले कण हैं जो बाहरी अंतरिक्ष में पैदा होते हैं और छिटक कर पृथ्वी पर आते रहते हैं। ये सूरज और कई अन्य तारों में विस्फोट से पैदा होते हैं। इनमें 90% Proton, 10% हीलियम के नाभिक और 1% से भी कम भारी तत्व तथा इलेक्ट्रॉन होते हैं। वैसे इन्हें किरण कहना ठीक नहीं है क्योंकि ये धरती पर पहुँचने वाले ब्रह्मांडीय कण हैं, ना कि कोई किरण। Cosmic Rays की खोज सन 1912 में अमेरिकन ऑस्ट्रियन भौतिक वैज्ञानिक Victor Francis Hess ने किया था। इस खोज के लिए उन्हें सन 1936 में फिजिक्स के लिए नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। हमारी पृथ्वी का वायुमंडल और मैग्नेटिक फील्ड इन Cosmic Rays को रोककर हमारी रक्षा करता है। अंतरिक्ष यात्रा में भी ये कण बाधा उत्पन्न करते हैं और वैज्ञानिकों को इनसे बचने के उपाय करने पड़ते हैं, क्योंकि ये कण हमारे डीएनए को नुकसान पहुँचा सकते हैं और इनसे कैंसर होने का खतरा रहता है। कहा जाता है कि ये Cosmic Rays या कण इतनी ज्यादा मात्रा में होते हैं कि बाहरी अंतरिक्ष से ये कण हर समय पृथ्वी पर बरसते रहते हैं। इस थ्योरी के अनुसार Cosmic Rays हमारे वायुमंडल में आकर पानी और हवा के कणों या मॉलिक्यूल्स से टकराते हैं, जिससे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। साथ में निकलते हैं subatomic particles, positrons और अन्य इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स भी। ये इलेक्ट्रॉन्स फिर से दूसरे मॉलिक्यूल से टकराते हैं, फिर से यही होता है और एक चेन रिएक्शन बनता है। इस तरह बार-बार टकराने से इन Cosmic Rays की पावर लगातार कम होती चली जाती है। इस थ्योरी के अनुसार जब ये Cosmic Rays आवेशित बादलों से टकराते हैं तो बादलों से Electrostatic Discharge होता है और तेज रोशनी निकलती है जो हमें चमक के रूप में दिखाई देती है। तो इस तरह बादलों के गरजने और बिजली के चमकने के दो थ्योरीज वैज्ञानिकों द्वारा दी गई हैं। बिजली गिरने से हर साल कई लोगों की जान चली जाती है। इससे बचने के लिए कुछ बातें जान लीजिए। ज्यादातर लोग अचानक आने वाली बारिश से बचने के लिए किसी पेड़ के नीचे खड़े हो जाते हैं। ये बहुत ही बड़ी गलती है, क्योंकि किसी खुले क्षेत्र में जब बिजली गिरती है तो वह ऊँचे और हरे भरे पेड़ों को ही ज्यादा निशाना बनाती है। इसीलिए खुले क्षेत्र में बारिश के दौरान पेड़ के नीचे खड़ा नहीं होना चाहिए, बल्कि पेड़ों से दूर हो जाना चाहिए। और अगर आप किसी खेत जैसी खुली जगह पर हैं तो जमीन पर पैर मोड़कर बैठना ज्यादा सुरक्षित होता है। इससे आपकी ऊंचाई और आकार कम हो जाता है, साथ ही आप पर बिजली गिरने की संभावना भी कम हो जाती है, क्योंकि बिजली ऊँची वस्तुओं पर अधिक गिरती है। साथ ही यदि आप खुले में बाहर हैं तो समूह में एक जगह इकट्ठे होने की बजाय अलग-अलग और दूर-दूर रहना ज्यादा सुरक्षित है।
बिजली के खंभे, पेड़ और तालाबों से दूर रहें। यदि आप नाव में हैं तो जल्दी से किनारे आकर नाव और पानी से दूर हो जाएँ। यदि आप कार में सफर कर रहे हैं तो निकलकर इधर-उधर ना भागें, कार में ही रहें। यदि आपके आसपास ऊँचे पेड़ या इमारतें हैं तो बिजली गिरने की संभावना ऊँची वस्तुओं पर ज्यादा होगी। ज्यादातर बिजली गिरने की दुर्घटना खेतों में काम कर रहे लोगों के साथ इसलिए होती है क्योंकि वहाँ खुली जगह होती है और आसपास कोई ऊँचा पेड़ नहीं होता। वहाँ ऊंचाई सिर्फ मजदूरों की होती है। यदि आप घर में हैं और ज्यादा बादल गरज रहे हैं तो बिजली के उपकरणों का प्रयोग ना करें। नंगे पैर बाहर ना निकलें। ऊँचे भवनों पर तड़ित चालक अवश्य लगवाएँ। बिजली की चमक पहले और गर्जना बाद में क्यों सुनाई देती है? बिजली की चमक और बादल की गर्जना दोनों घटनाएँ एक साथ होती है, पर हवा में लाइट की गति दो लाख निन्यानवे हजार सात सौ किलोमीटर प्रति सेकंड और ध्वनि यानी आवाज की गति सिर्फ तीन सौ तिरालीस मीटर प्रति सेकंड होती है। इसीलिए लाइट हमें पहले दिखाई देती है और आवाज बाद में सुनाई देती है। बिजली जब पास में कड़कती है तो तेज टकराहट की आवाज आती है, पर दूर कड़कती है तो कई आवाजें क्यों आती हैं? बिजली जब पास में कड़कती है तो उसकी आवाज हमारे पास आसानी से सीधे ही पहुँच जाती है, इसलिए एक तेज टकराहट की आवाज आती है। पर जब बिजली कहीं दूर कड़कती है तो उसकी आवाज हवा और जल कणों से टकराते हुए हमारे पास पहुँचती है, इससे हमें इको साउंड सुनाई देता है। इसीलिए हमें कई आवाजें एक साथ आती हुई लगती हैं। कभी-कभी बिजली तो चमकती है पर गर्जना नहीं सुनाई देती, ऐसा क्यों? क्योंकि आसमानी बिजली 100 मील की दूरी से भी दिखाई दे सकती है, पर गरजने की आवाज यदि हमसे लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर हो तो भी वह आवाज हमें सुनाई नहीं दे पाती है, क्योंकि ध्वनि के कण वातावरण में और हवा की परतों में बिखर जाते हैं। इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि हमें बिजली की चमक तो दिखाई देती है पर गर्जना नहीं सुनाई देती। फैक्ट्स। बिजली चमकने और बादल गरजने से लगने वाले डर को कई नामों से जाना जाता है, जैसे एस्ट्रोफोबिया, ब्रोंटोफोबिया और केराउनोफोबिया। ये कहा जाता है कि जहाँ एक बार बिजली गिर जाए वहाँ दोबारा नहीं गिरती, पर यह धारणा बिल्कुल गलत है। बिजली एक ही जगह पर एक से अधिक बार भी गिर सकती है। बिजली चमकने पर जो गर्मी निकलती है वह लगभग उनतीस हजार नौ सौ बयासी डिग्री सेंटीग्रेड और आमतौर पर सूरज से भी पाँच गुना अधिक होती है। यदि तेज बिजली के चमकने पर आप ये पता लगाना चाहते हैं कि बिजली कितनी दूर चमक रही है, तो इसके लिए आपको जैसे ही तेज बिजली की चमक दिखाई दे आप सेकंड्स गिनना शुरू कर दें और कुछ सेकंड के बाद जब आपको गरज की आवाज़ सुनाई दे तो सेकंड्स की गिनती रोक दें और जितने सेकंड्स आपने गिने हैं उसे तीन सौ तिरालीस मीटर से गुणा करें।
तो आज हमने बादलों का बनना, बारिश, बादलों का गरजना और आसमानी बिजली के बारे में बहुत कुछ जाना और हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और हमारे इन ग्राफिक्स और मॉडल से आपने आज बहुत कुछ सीखा और जाना होगा। हमारे अगले वीडियो में हम जानेंगे कि क्या मनुष्य अपनी मर्जी से बारिश करवा सकते हैं, साथ ही कुछ और भी जानकारी भरी बातों के बारे में। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो सच में पसंद आया और आपने इससे कुछ नया सीखा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। और हमें कमेंट कीजिए यदि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो। तो और भी जानकारी भरे वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।